सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल करन यूट्यूब चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट एंड्रोइड टिप्स एंट्रिक्स एंड अदर टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चैनिज कंपनी मीजू ने कल कर दिया अपने दो नाए फोन ला पारे में इसके पीचर के बारे में फोन के फोन प्राइश रेंज फोन के अवेलिबिलिटी और हर चीज अन दो फोन के हम जानेंगे जिनका नाम मीजू प्रौ 7 दूसरा है मीजूप प्लस तो चलिए बियू स्टार्ट करने से पहले मेरे बेरी आप सब सब्सें यूक्ति अ तो सबसे पहले में आपको एफसी पाल आया था तो आप एपको एफसी स्क्रीन पर चाहा हो तो आप हम इस फोन्हें यह起के 0.1 और यहुले हमके उश्के कशेश पुमारन उप इसका का में घआ यह पादों कि उ smells, इसका है ईलगी चाया बरे वाहे हैं! मिजू कंपनी जो मिजू ने लाँच के हैं मिजू प्रो 7 प्लस इनमें ये टेक्नोलोजी बहुत एंहेंस की गई है तो एक ही टॉप लेगे हैं इस टेक्नोलोजी को तो अब हम आगे बात करते हैं तो सबसे पहले ये लाँच कब हुआ तो लाँच एक कल हुआ और यानि में मिजू फ्रो 7 पो 7 पो प्लस में और इस Singapore क्या-क्या कंले सक्टेयों सक्टेव और सबांद के सब्सक्माल सब्सक्रेश कर सकते हैं अब कर सकते के तुस्क्या कर सक्टेँ आपने बात करते हैं, और की बात की बात ये है कि आपको इससे के साइथ इनसर मिलने वाले unterstüt से लिख को साइप को इसके साइथ संसर भी मिलने वाले साहई वह जायए से ख़ुह प्रोक्सिंविंधरे संसर मिलने वाले देखने को मिल जाएगी उसके साथ साथ अगर हम बात करें यह दो इसके नर्ट कामरा की तो इसमें डूर इसमें चामरा है तो डॉनूज के आइम Sony के IMX386 और F2.0 अपर्चर के साथ आपको ये कैमरा मिलते हैं और LED फ्लैश भी आपको इसमें मिल जाती है PDAF और LED फ्लैश आपको इसमें मिलने वाली है उसके साथ साथ आप कैमरा काम कैसे करें तो एक क्या करता है Monochrome शूट्स लेता है और फिर फोन का सौट्वर उन दोनों जो फोटो इन दो कैमरा से डिफरेंटली फोटो लिए गये है और फिर आपको आगे एक इमेज उसकी मिल जाती है वो बहुत अच्छी तरह आपको दूसरी इमेज भी इसमें मिल जाएगी उसके साथ-साथ ये लो लाइट केंडिशन में भी अच्छा है क्यूंकि इसको सेटप है डियूल कैमरा का वो है कुछ-कुछ ओनर एट की तरह तो आपको लो लाइट केंडिशन में भी इसके आच्छे रिजर्ट देखने को मिल सकते हैं इसके बाद जिद्रिधे करेंगे कि इन में क्या क्या का डिफ्रेंशिज है सब्सक्रीद सब्सक्राइब तो आपको रीकान है तो यह आची बात है एश्क नहीं को तो इसमें मिलेगा आपको Mizu Pro 7 के second variant की बात कर रहे हैं तो इसमें आपको मिलने वाला है Mediatek का Helio X30 तो यह अच्छी बात है तो प्रोसेसर मिलने वाला है उसके साथ-साथ आपको इसमें भी 4GB की RAM मिलने वाली तो इसके internal storage में फोड़ा चेंज है आपको Mizu Pro 7 के जो आपको second variant है उसमें मिलने वाला है आपको 128GB internal और Mizu Pro 7 का जो first variant है उसमें मिलने वाला आपको only 64GB internal तो यह भी बहुत है 64GB तो इसकी बात कोई नहीं है 6GB RAM और MediaTek का दूसरा जो इसका variant है उसमें मिलने वाला वही MediaTek का Helio X30 दूसरे variant Mizu Pro 7 Plus का है तो और पहला भी मिना भी इसका ही बताया Mizu Pro 7 Plus का ही तो उसके साथ आपको इसमें मिलेगा जो second variant है Mizu Pro 7 Plus का उसमें आपको MediaTek का Helio X30 मिलने वाला है 64GB internal के साथ 64GB नहीं 128GB internal के साथ और इसमें मिलने वाली आपको वही 6GB RAM और अब हम बात करते हैं इन दोनु फोंस को थोड़े दिफ्रेंशेट कर लेते हैं और Pro 7 के दिस्प्ले की बात करें तो आपको इसमें मिलने वाला है वैसे Pro 7 और दोनु फोंस में डिस्प्ले साइज तो बिल्कु मिलने वाली है तो आपको मिलने वाली है थी थाजैने में अपको मिलने वाली है तो अब यहां पर चार्जिंग की बात की जाए तो आपको दोनों तो यह उसके बात बात देखने तो यह आगे की बात बात प सेजैन्स refuse का कया हुआ मिलने फुल मेटल बॉड़ी मिलने वाली है आगे से पूरा फोन पूरा का पूरा फुल मेटल के होने वाले हैं उसके साथ इसमें फिंगर्प्रिंट स्कैनर मिलेगा सामने वाली तरफ और उसके साथ साथ यूए टाइप-C आपको मिलेगी जो वो होगी डेटा उसे आप अच्छे से प्रास्फर कर सकते हो उसके साथ हमरते एज्व कि प्राइस की तो प्रो सेवन की आपको मिलने वाली है चैनि ज्युटान धकर हम देखें तो आपको चैनिस प्रैस मिलने वाली है तो अभी यह अगर देखा जाए अवेलेबल जो प्रो 7 है तो प्रो 7 में बताना भूल गया आपको की प्रो 7 का जो सैंकेंड वेडियंट उसकी प्राइस आपको मिलने वाली है साइस थाइस था चार्स रुपर इंडियन अगर आप उसे कणवर्ट करते हैं तो प्रो 7 और प्र तो इंडिया में में फोन बहुत जल्दी आए तो पिछले वाली स्क्रीन का बहुत अच्छा फीचर है मुझे बहुत अच्छा लगा इसमें आपको पीछे से एक स्क्रीन मिल रहे है क्योंकि पीछे की जो स्क्रीन होती है वो अज तक सिफ LG लेके आया था लेकि मुतना पॉप हूँ झाले झाले कुछ झाले की जो बाहे है पॉप अच्छा पॉप झाले का अबवत पॉप झाले कॵले